Hello viewers, welcome to Madhulika classes. तो आज हम स्टार्ट करेंगे सेवेंथ क्लास का साइंस का सेकंड चैप्टर जो है NTRITION IN ANIMALS। तो हमने फर्स्ट चैप्टर में क्या पढ़ा था? प्लांट्स के बारे में, है ना? प्लांट्स में कैसे NTRITION होता है। तो हमें इतना पता है कि प्लांट्स होते हैं ऑटोट्रॉफ्स, ठीक है? क्यों? क्योंकि वो अपना खाना खुद बनाते हैं, ठीक है ना? अब लेकिन जो एनिमल्स होते हैं, ह्यूमंस होते हैं, वो क्या होते हैं? वो होते हैं हेटेरोट्रॉफ्स, है कि नहीं? हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं? They are dependent on plants for food, है कि नहीं? तो इसीलिए प्लांट्स को, ये एनिमल्स को हेटेरोट्रॉफ्स बोलते हैं। अब देखो, इन्हें अपना खाना तो नहीं बनाना होता है, ठीक है, बट ये क्या करते हैं, इनका जो NTRITION होता है वो क्या करता है, what it includes, it includes these things. The animal nutrition include nutrient requirement, mode of intake of food and its utilization in the body, ठीक है ना? तो ये सारी चीज़ें ये इंक्लूड करते हैं, ठीक। अब हमने जो सिक्स क्लास में कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा था कि फूड में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, वो आपको याद रख, याद करना है और फिर यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो हिंट मैं दे देती हूँ, जैसे फैट्स था, कार्बोहाइड्रेट था, प्रोटीन था, इन सब के बारे में है, ठीक है। अब देखिए, ये जो कंपोनेंट्स होते हैं ना बेटा, वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। ये जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फैट्स हैं, प्रोटीन्स हैं, बहुत कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। इस फॉर्म में हमारी बॉडी उसको यूटिलाइज नहीं कर पाती है, इसीलिए उसको ब्रेक करते हैं और सिंपल फॉर्म में, ठीक है ना। तो यही जो कॉम्प्लेक्स को सिंपल में चेंज करता है ब्रेक करके, इसी को बेटा डाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डाइजेशन। ये देखिए, ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, ठीक है, इसको ब्रेक डाउन किया, ये देखो सिंपल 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 सा सब्सटेंस बन गया। अब ये जो सिंपल सब्सटेंस है, यही हमारी बॉडी यूटिलाइज करती है, ठीक है ना। तो ये देखिए लिखा हुआ है, the breakdown of complex components of food into simpler substances is called digestion, ठीक है ना। तो ये होता है डाइजेशन। चलिए अब देखिए, बहुत अलग-अलग तरह के वेज होते हैं जिसमें हम खाना को अपना लेते हैं, ठीक है ना। The mode of taking food into the body varies in different organism, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं, हम माउथ से लेते हैं, च्यू करते हैं एंड देन सॉलो करते हैं, राइट। लेकिन जो बीज होती हैं, बर्ड्स होती हैं, हमिंग बर्ड है, ये क्या करते हैं बेटा, ये करते हैं सक करते हैं, they suck the nectar of plant, ठीक है। नेक्टर जो होता है फ्लावर में, मैंने आपको बताया था सिक्स्थ क्लास की वीडियो में कि जो बीज होती हैं उनको नेक्टर मिलता है फ्लावर में से, ठीक है ना।
वही वो नेक्टर को सक करते हैं, ठीक है। तो उनका क्या हो गया way of taking food is sucking, ठीक है। जो इन्फेंट की बेबी, इन्फेंट बेबीज़ होते हैं ह्यूमन के, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो भी तो मदर का मिल्क सक करते हैं, है कि नहीं। तो वो भी उनका क्या हो गया way of taking food, sucking, ठीक है। अब देखिए जैसे कुछ स्नेक्स होते हैं, जैसे पाइथन होता है बेटा, पाइथन क्या करता है, ना च्यू करता है ना सक करता है, ये क्या करता है, ये सीधा का सीधा जो इसका प्रे होता है ना उसको सॉलो कर जाता है, निगल जाता है, ठीक है ना। अब कुछ एक्वेटिक ऑर्गेन एनिमल्स होते हैं जो क्या करते हैं, वाटर में जो टाइनी टाइनी ऑर्गेनिजम्स फ्लोट कर रहे हैं ना, उन्हीं को फिल्टर करके फिर उनको खाते हैं, ठीक है ना। तो ये होता है different ways of taking food. अब आपको क्या करना है, एक एक्टिविटी है 2.1 जिसमें कि एक टेबल है, ठीक है, इसको आपको कंप्लीट करना है। ये एनिमल्स के नाम दिए हुए हैं, वो किस तरह का खाना खाते हैं उसको आपको यहाँ पे लिखना है, and what is their mode of feeding उसको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। आपको देखिए कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, scraping, chewing, siphoning, capturing, swallowing, sponging, sucking etcetera, ठीक है। तो आपको इसको देखना है, ऑब्जर्व करना है, उसके बारे में आप पता कीजिए and then you can complete this table, ठीक है। So you will find there are different ways of taking in food, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या होता है, स्टारफिश जो होती है ना, आपको ये स्टारफिश तो बड़ी सुंदर सी लगती है ना टीवी में जब आप देखते हैं, या अगर आपने रियलिटी में भी देखा हो तो बहुत अच्छी सी लगती है। ये क्या करती है, this feeds on those animals which have calcium carbonate का हार्ड सा शेल होता है जिनका, ठीक है। तो ये क्या करता है, इसके ना बीच में यहाँ पे इसका माउथ होता है और अंदर ही स्टमक होता है। तो ये क्या करता है, ये जो है अपना स्टमक को बाहर करता है, ठीक है, और स्टमक इसका इसके मुंह से बाहर आ जाता है और फिर ये जो है, जो जिस प्रे पे ये फीड करता है ना, उसका हार्ड जो शेल होता है उसको पहले ब्रेक करता है और उसके बाद जो उसके अंदर सॉफ्ट सी बॉडी होती है उसको ये डायरेक्टली अपने स्टमक में लेता है and then it pops into the body, ठीक है, it goes back into the body और फिर वो स्लोली स्लोली अपने फूड को डाइजेस्ट करता है। तो this is an amazing fact, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने डाइजेशन इन ह्यूमंस के बारे में। तो देखिए ये होता है हमारा Digestive system, ठीक है। तो बेटा Digestive system जो होता है it starts with your buccal cavity जो कि है आपका माउथ, ठीक है, and it ends at anus, ठीक है ना। बीच में ये जितने होते हैं बकल कैविटी, सलाइवरी ग्लैंड है, ईसोफेगस है, liver, gall bladder, stomach, pancreas, small intestine, large intestine, rectum, anus, ठीक है, ये सब इंक्लूडेड है आपके Digestive system में, ठीक है। तो आपका जो मेन Digestive system होता है वो होता है buccal cavity, oesophagus, stomach, then small intestine, then large intestine and that's it, ठीक है।
बट बिना जो इनके एसोसिएटेड ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है, ग्लैंड्स का क्या काम होता है बेटा? ग्लैंड्स का काम होता है जूस देना, ठीक है, डाइजेस्टिव जूसेस बनाना, ठीक है। ये जो ग्लैंड्स होते हैं ये डाइजेस्टिव जूस बनाते हैं, जिनकी वजह से आपका जो खाना है, खाने में जो जो कंपोनेंट्स है, फैट्स, प्रोटीन्स, स्टार्च, ये सबको डाइजेस्ट करता है, ब्रेक करता है, ठीक है ना। ये जूसेस ही करते हैं, एंजाइम्स होते हैं एक तरह के, दे डाइजेस्ट योर फूड, ठीक है ना। तो ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, ये जो है एक आपका ग्लैंड होता है, देन आपका ये जो लिवर है ये ग्लैंड होता है, ठीक है, गॉल ब्लैडर ग्लैंड है, पैनक्रियाज ग्लैंड है एंड ये सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है। ये चार मेन ग्लैंड्स होते हैं आपके Digestive system में। बाकी आपका डाइजेस्टिव जो एलिमेंट्री कैनाल है, ठीक है, इसी ये पूरा एलिमेंट्री कैनाल होता है, ठीक है ना। Divided into various components, ठीक है, buccal cavity, food pipe or esophagus, stomach, small intestine, large intestine, ending into the rectum and the anus. Is it not a very long path? Obviously it's very long path, ठीक है। These parts together form the alimentary canal, या फिर इनको digestive tract भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ऑल these buccal cavity से लेके एनस तक ये इसको एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं, ठीक है। अब देखो, जब फूड आपके माउथ से लेके आपके स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन तक जाता है, तब तक ये डाइजेस्ट होता रहता है बीच बीच में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि फूड आपका सीधा जब स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंचा तभी डाइजेशन हो रहा है, जी नहीं, आपके माउथ से स्टार्ट हो जाती है डाइजेशन, ठीक है ना। चलिए तो अब देखते हैं, the food components gradually get digested as food travels through the various compartments, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। जो इनर वॉल है इंटेस्टाइन और स्टमक का, वहाँ पे और जो वेरियस ग्लैंड्स हैं, दे दे सिक्रेट डाइजेस्टिव जूसेस। ये देखिए लिखा हुआ है स्टमक के और स्मॉल इंटेस्टाइन के वॉल्स, ठीक है, और various glands, salivary gland, liver, pancreas, they secrete digestive juices. ये जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, दे कन्वर्ट कॉम्प्लेक्स और substances of food into simpler ones, ठीक है। और ये जो डाइजेस्टिव ट्रैक है, एसोसिएटेड ग्लैंड्स है, इन दोनों को मिला के ही आपका Digestive system बनता है, ठीक है। तो digestive system is not just alimentary canal, alimentary canal plus all your associated glands, ठीक है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना डाइजेशन का पाथ, ठीक है। The mouth and the buccal cavity, ठीक है। सबसे पहले mouth and the buccal cavity के बारे में पढ़ेंगे। तो बेटा खाना हम कहाँ कैसे लेते हैं? माउथ में, ठीक है। माउथ में लिया, the process of taking in food into the body is called ingestion, ठीक है, इंजेशन। जब आप खाना अपने मुंह में डालते हो उसको इंजेशन बोलते हैं। आप उसके बाद उसको क्या करते हो? चबाते हो with the help of teeth, ठीक है, ब्रेक डाउन करते हो उसको, ठीक है ना, इनटू स्मॉल पीसेस, है ना। उसके बाद इसमें आपके क्या यूज़ होते हैं? टीथ यूज़ होते हैं, राइट। तो आपके ना फोर टाइप्स के टीथ होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? Incisors, canine, premolars and molars, ठीक है। जो इन्फेंट होते हैं उनके तो टीथ होते नहीं हैं, ठीक है, लेकिन जब उनके फर्स्ट टाइम टीथ आते हैं ना बेटा, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको मिल्क टीथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिल्क टीथ, ठीक है। ये टेम्परेरी टीथ होते हैं, ठीक है। ये मिल्क टीथ जब वो सिक्स टू एट ईयर्स तक के हो रहते हैं तब ये टूट जाते हैं, ये शेड हो जाते हैं, निकल जाते हैं, और उसके बाद जो टीथ आते हैं वो परमानेंट टीथ होते हैं, वो हमेशा रहते हैं अनटिल एंड अनलेस कोई चोट लग गई या डेंटल डिजीज़ हो गई जिसकी वजह से उनको निकालना पड़ गया, ठीक है ना। तो ये है हमारा टीथ के बारे में। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है milk teeth and permanent teeth के बारे में। The first set of teeth grows during infancy and they fall off at the age between six to eight years, ठीक है। They are termed as milk teeth. Second set that replaces them are known as permanent teeth. Permanent teeth may last throughout the life और fall off during old age और due to some dental diseases, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारा टीथ के बारे में। अब आपको क्या करना है, जो आपकी टीथ होती है ना वो एक एक सॉकेट में होती है। आपकी गम्स में सेपरेट सॉकेट्स होते हैं हर एक टीथ के लिए, और हर टीथ अलग अपीयरेंस का होता है, ठीक है, और उनका अपना अलग फंक्शन होता है। तो आपको क्या करना है, आपको ये एक्टिविटी करनी है 2.2, और ये जो टेबल दिया हुआ है इसको फिल करना है। आपको अच्छे से हैंड को वॉश करके मिरर में अपनी टीथ को देखना है and then you need to count it with the help of your index finger, ठीक है। और उसके बाद फिर आप लिखिए कितने तरीके के टीथ हैं आपके। उसके बाद फिर आप एक एप्पल ले सकते हैं या ब्रेड ले सकते हैं, उसको खाने की खाइए, तो आप देखेंगे आप कौन से टीथ को यूज़ करते हो उनको बाइट करने के लिए या कट करने के लिए, फिर कौन सी टीथ को यूज़ करते हो आप उनको पियर्स करने के लिए या टीयरिंग के लिए, ठीक है। तो या और कौन सी को आप यूज़ करते हो फॉर च्यूइंग एंड ग्राइंडिंग, तो उन सब टीथ्स के बारे में आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है ना।
You will find out that incisor, canines, premolars and molars, they have different different functions. ये जो cutting, biting, piercing, chewing, grinding, ये सब जो है ये हर अलग-अलग टीथ करती है, ठीक है। इसीलिए हर तरह की टीथ है हमारे मुंह में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हम आते हैं <clears throat> जो है हमारा सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड जो होता है हमारा वो हमारे बकल कैविटी में ही होता है। तो ये क्या करता है, ये सिक्रीट करता है सलाइवा। बेटा जब आप खाना देखते हो तो आपके मुंह में पानी आ जाता है ना, ठीक है, वो थूक जो आता है उसी को सलाइवा बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> Saliva कुछ नहीं, उसमें बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो सबसे पहले स्टार्च का डाइजेशन शुरू करते हैं, ठीक है। किसका डाइजेशन <clears throat> किसका डाइजेशन सबसे पहले स्टार्ट होता है? होता है स्टार्च का। किसका होता है? स्टार्च, ठीक है ना। तो सलाइवा में स्टार्च को डाइजेस्ट करने के एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसको आप एक एक्टिविटी के थ्रू भी समझ सकते हैं। ये एक्टिविटी 2.3 है। इसमें आपको क्या करना है, आपको इस तरह से दो टेस्ट ट्यूब्स लेने हैं। एक में आपको बॉइल्ड राइस डालना है, दूसरे में आपको राइस को थोड़ी देर च्यू करके उसके बाद उसमें डालना है, उसके बाद इसमें वाटर डालना है, दोनों में शेक करना है। Then you have to do iodine test, ठीक है। दोनों में आयोडीन सोल्यूशन डालना है। You will see कि इस वाले में जो सिर्फ बॉइल्ड राइस था उसमें ब्लू ब्लैक कलर हुआ, that mean starch was present in it, ठीक है। बट जिसको आपने च्यू करके डाला था, three to five minutes chew किया था, उसमें जब आपने आयोडीन टेस्ट किया तो इसका ब्लू ब्लैक कलर नहीं आया। वाई? Because जो सलाइवा में एंजाइम थे उन्होंने स्टार्च को पहले ही डाइजेस्ट कर दिया, तो स्टार्च प्रेजेंट ही नहीं था। The saliva breaks down the starch into sugars, ठीक है ना। ये हो गया हमारा जो बकल कैविटी में हमारा सलाइवरी ग्लैंड होता है उसका फंक्शन, ठीक है। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं हमारे टंग की। टंग सिर्फ हमारे बात करने के लिए ही नहीं होता है, ये हमारा एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करता है। वो क्या करता है, इसको मिक्स करता है खाने को सलाइवा के साथ। टंग, ठीक है, tongue helps in mixing of saliva with the food during, जब आप उसको चबा रहे होते हैं, and during and helps in swallowing the food, निगलने के काम हेल्प करता है, ठीक है ना। तो जो टंग होता है ये हमारा एक फ्लेशी सा मस्कुलर ऑर्गन है जो कि अटैच्ड होता है at the back of the floor of the buccal cavity. ये फ्री होता है फ्रंट में और मूव कर सकता है सारे डायरेक्शंस में, पूरे आपके पूरे मुंह में हर कहीं आपका टंग चला जाता है ना, ठीक है। तो उसके बाद फिर टंग जो होता है बात करने के लिए भी होता है and it mixes saliva with the food during chewing and helps in swallowing food, ठीक है। इस और ये होता है, दो फंक्शंस हो गए, एक बात करने का, दूसरा च्यूइंग करते टाइम सलाइवा को मिक्स करना। तीसरा होता है बेटा आप टेस्ट लेते हैं तो टेस्ट बड्स होते हैं टंग पर। टेस्ट जो होता है फूड का वो हमारा टंग ही बताता है। क्यों, कैसे बताता है? इसमें टेस्ट बड्स होते हैं जो डिटेक्ट करते हैं different different taste of the food, ठीक है। अब ये हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि किस तरह से हमारा कौन सा एरिया टंग पे कौन से टेस्ट बड्स कहाँ पे प्रेजेंट है, तो उसके लिए आपको ये एक्टिविटी करनी है। इसमें आपको क्या करना है, इस तरह से sugar solution, common salt solution, lemon solution, juices of crushed neem leaf और बिटर गार्ड ये लेना है, या <clears throat> अपने फ्रेंड को या खुद अपना ब्लाइंड फोल्ड कीजिए और फिर एक एक करके थोड़ा थोड़ा टूथपिक की हेल्प से ये चारों सैम्पल्स आप अपने टंग पे अलग अलग एरिया में लगाइए, ठीक है। फिर आप देखिए कि कहाँ पे किसका टेस्ट आपको पता चलता है, तो फिर आप लेबल कर सकते हैं अपने टंग में कि हाँ इस रीजन में हमारे कौन से टेस्ट बड्स प्रेजेंट है, ठीक है ना। चलिए ये हो गया हमारा टंग का, सलाइवरी ग्लैंड का और टीथ का फंक्शन। अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं टूथ डिके के बारे में। तो टूथ डिके क्या होता है, ये देखिए क्या होता है ना, हमारा जो माउथ होता है ना उसमें बैक्टीरिया होते ही होते हैं, ठीक है, बट वो हार्मफुल बैक्टीरियाज नहीं होते हैं। लेकिन अगर हम अपने टीथ को या अपने माउथ को अच्छे से साफ़ नहीं करेंगे तो हार्मफुल बैक्टीरिया फिर उसमें ग्रो होने लगेंगे, ठीक है। वो बैक्टीरिया क्या करते हैं, वो बैक्टीरिया शुगर को ब्रेक डाउन करते हैं, जो हमारे मुंह में खाना लगा रह गया है ना उसमें जो शुगर प्रेजेंट है उसको ब्रेक डाउन करेंगे, ठीक है। ब्रेक डाउन करेंगे एंड फिर वो क्या करेंगे, उसमें से एसिड रिलीज़ करेंगे, ठीक है। जो ये एसिड होता है ये हमारे टीथ को धीरे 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 डैमेज करने लगता है और इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, टूथ डिके बोलते हैं, ठीक है। अगर इसको टाइम पे ट्रीट नहीं किया है तो बहुत ज़्यादा टूथेक मतलब दांत में दर्द होता है और उसकी वजह से आपका टीथ ख़राब भी हो जाता है, इतना डैमेज हो जाता है कि उसको निकालना पड़ जाता है, ठीक है ना। तो जब भी whenever you eat chocolates, sweets, soft drinks या कुछ भी शुगर प्रोडक्ट्स खाते हैं तो प्लीज़ अपना मुंह अच्छे से वॉश कर लें, धो लें, ताकि उसमें कोई भी खाने का कंपोनेंट ना रह जाए, ठीक है ना। तो ज वैसे हमेशा जब भी आप कुछ खाइए तो अपना मुंह अच्छे से वॉश कीजिए ताकि आप अपने मुंह को, अपने टीथ को टूथ डिके से बचा सकें, ठीक है ना।
ये करना चाहिए और हर brush your teeth twice a day ये तो बहुत ही अच्छा होता है and rinse your mouth thoroughly after every meal okay तो इससे आप अपना टूथ डिके से बच सकते हैं, ठीक है? अब देखो क्या होता है कभी कभी हम जब खाना खाते रहते हैं और बात करते हैं या हँसते हैं ना तो हमें हिचकी आने लगती है, राइट? हिकअप्स आते हैं या फिर खांसी आ जाती है ना, ऐसे लगता है कि कुछ फंस गया। ऐसा क्यों होता है पता है आपको? जो आपका ये फूड पाइप होता है ना बेटा, ईसोफेगस जो है, ठीक है, वो और जो हमारा विंड पाइप है, ठीक है, वो दोनों का जो ओपनिंग है ना वो एक साथ रहता है, ठीक है, एक साथ होते हैं। तो क्या होता है, इसी पे एक फ्लैप लाइक सा स्ट्रक्चर होता है। जब हम खाना सॉलो करते हैं, उसको फूड पाइप में जाना है, तो ये जो फ्लैप सा स्ट्रक्चर होता है ये विंड पाइप को हमारे ढक देता है, ठीक है, ताकि जो हमारा खाना है ना वो फूड पाइप में जाए। बट कभी-कभी क्या होता है, विंड पाइप के विंड पाइप में भी चला जाता है थोड़ा सा फूड पार्टिकल, जिसकी वजह से हमें हिकअप्स या फिर कफ हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए ये जब भी हम खाना खाते हैं तो इसीलिए खा, खाते टाइम बोलना या हंसना नहीं चाहिए, ठीक है ना। चलिए, ये हो गया हमारा सलाइवरी ग्लैंड्स, टीथ और टंग के बारे में, ठीक है। अब हम बात करते हैं फूड पाइप जो कि है ईसोफेगस, उसके बारे में, ठीक है। तो ये देखिए ईसोफेगस इस तरह का होता है। ये चीज़ तो आपका स्टमक है, ये स्टमक है, इतना दूर ईसोफेगस है, ठीक है ना। ये चीज़ है आपका ईसोफेगस, ठीक है। तो जब आप खाना खाते हैं ना तो खाना एक बॉल की तरह बन जाता है और फिर ये धीरे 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 इसकी ईसोफेगस के वॉल्स जो होते हैं वो मूव होते हैं और फिर मूवमेंट की वजह से हमारा फूड जो होता है नीचे की तरफ पुश होता रहता है, ठीक है। और फिर ये अपना चला जाता है कहाँ पे, स्टमक में, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, हम खाना को हमारा स्टमक एक्सेप्ट नहीं करता है, जिसकी वजह से हम हमें वॉमिटिंग हो जाती है, ठीक है, समझ गए। तो यही सीन होता है। Food is pushed down by movement of wall of the food pipe. Actually this movement takes place throughout the alimentary canal and pushed pushes the food downwards, ठीक है। ईसोफेगस से फिर वो स्टमक की तरफ जाता है। कुछ कभी कभी at times food is not accepted by a stomach and is vomited out, ठीक है। ये हो गया। अब वॉमिटिंग क्यों होती है आपको पता चल गया है क्यों, क्योंकि आपका स्टमक एक्सेप्ट नहीं करता है उस फूड को, इसलिए वॉमिटिंग हो जाती है, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं स्टमक के बारे में। तो ये जो फूड पाइप होता है ना बेटा, ये कहाँ से कहाँ तक है? The food pipe runs along the neck and the chest, ठीक है ना। तो अब देखिए स्टमक के बारे में। स्टमक क्या होता है? एक थिक वॉल्ड बैग होता है, ये फ्लैटेंड जे शेप्ड का होता है, इस तरह से होता है ना, ठीक है, जे शेप्ड का होता है। उसके बाद फिर ये जो है खाने को एलिमेंट्री कैनाल से रिसीव करता है और स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजता है, ठीक है। जो इनर लाइनिंग होती है हमारे स्टमक की, वो उसमें सिक्रीट होता है mucosa, hydrochloric acid and digestive juices. The inner linings of the stomach secretes mucosa, mucus, hydrochloric acid and digestive juice. जो म्यूकस होता है वह हमारी इनर लाइनिंग्स ऑफ स्टमक को प्रोटेक्ट करता है, किससे? हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। और जो एसिड होते हैं ना, वो अगर हमारे फूड में कोई बैक्टीरिया प्रेजेंट है तो उसको ख़त्म करता है। देन जो डाइजेस्टिव जूसेस है ये क्या करते हैं, ये हमारे खाने को डाइजेस्ट कर, करते हैं, ठीक है ना। ये देखिए डाइजेस्ट करेंगे। और जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, it, it makes the medium in the stomach acidic, ठीक है। ये एसिडिक मीडियम हो जाता है तभी जो हमारा डाइजेस्टिव जूस सिक्रीट होता है ना स्टमक से, वो काम करता है, ठीक है। अदरवाइज जो स्टमक में डाइजेस्टिव जूसेस हैं they will not be activated until and unless acidic medium is created, ठीक है ना। तो ये जो डाइजेस्टिव जूसेस हैं ये किसको ब्रेक करते हैं? प्रोटीन्स को, ठीक है। तो सलाइवा में, सलाइवा ने स्टार्च को ब्रेक किया था, है ना। और जो हमारा स्टमक है ना, स्टमक में जो डाइजेस्टिव जूसेस हैं वो किसको ब्रेक कर रहे हैं? वो ब्रेक करेंगे प्रोटीन्स को, ठीक है ना। समझ गए? ऐसा नहीं है कि स्टार्च पूरी तरह माउथ में ही डाइजेस्ट हो जाता है, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। मतलब इसका डाइजेशन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और प्रोटीन्स का कहाँ स्टार्ट होता है? स्टमक में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। तो हमारा जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, बोलने के लिए स्मॉल है, है ये 7.5 मीटर्स लॉन्ग, ठीक है। तो समझ लीजिए कितना बड़ा है, ठीक है। ये कॉइल्ड, हाईली कॉइल्ड है। अदरवाइज 7.5 मीटर्स तो हम लोगों की हाइट नहीं होती है, है कि नहीं, ठीक है ना। तो इसीलिए 7.5 मीटर्स का होता है और ये हाईली कॉइल्ड है, इसीलिए हमारे स्टमक में रहता है, ठीक है। ये क्या करता है, ये सिक्रीशंस इसको ये एक्सेप्ट करता है, कहाँ से? लिवर से और पैनक्रियाज से, ठीक है। तो लिवर और पैनक्रियाज क्या होते हैं? लिवर और पैनक्रियाज हैं हमारे एसोसिएटेड ग्लैंड्स, ठीक है। जो लिवर होता है ये रेडिश ब्राउन कलर का ग्लैंड है, ये अपर पार्ट ऑफ एब्डोमेन में राइट साइड में लोकेटेड होता है और ये largest gland of the body है, ठीक है। अब ये क्या सिक्रीट करता है बेटा? ये सिक्रीट करता है बाइल जूस, ठीक है। बाइल जूस जो होता है वो ये सिक्रीट करता है। सिक्रीट करके ये गॉल ब्लैडर नाम की एक जगह होती है, गॉल ब्लैडर, ठीक है, गॉल ब्लैडर होता है, वहाँ पे ये बाइल जूस को स्टोर करता है, ठीक है। लिवर ने सिक्रीट किया, उसके बाद फिर गॉल ब्लैडर में वो बाइल जूस स्टोर रहता है, ठीक है। अब जो बाइल जूस है वो क्या करता है, वो फैट्स को डाइजेस्ट करता है, फैट्स को, ठीक है। देख रहे हैं आप, पहले स्टार्च मतलब कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट हुआ, उसके बाद फिर स्टमक में प्रोटीन्स को डाइजेशन हुआ, अब स्मॉल इंटेस्टाइन में किसका डाइजेशन हो रहा है, फैट्स का। कौन कर रहा है, बाइल जूस। तो बेटा बाइल जूस आपको याद रखना है, ये सिक्रीट करता है लिवर, ठीक है, लिवर इसको सिक्रीट करता है। गॉल ब्लैडर में ये स्टोर्ड रहता है, ठीक है, और ये किसका डाइजेशन करता है, फैट्स का, ठीक है। ये हो गया हमारा लिवर के बारे में। ये देखिए यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, ठीक है। अब बात करते हैं अपने पैनक्रियाज के बारे में। तो पैनक्रियाज क्या करता है, पैनक्रियाज भी एक एसोसिएटेड ग्लैंड है। ये बड़ा, ये लिवर से तो छोटा होता है, ठीक है, क्रीम कलर का ग्लैंड होता है, ये स्टमक के जस्ट नीचे लोकेटेड है, ठीक है। ये क्या करते हैं, पैनक्रियाटिक जूसेस जो होता है वो रिलीज़ करता है, जो सब पे वर्क करते हैं। किस किस पे, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और प्रोटीन सब पे, ठीक है। ये पैनक्रियाज जो होता है ये तीनों पे, तीनों को, तीनों के डाइजेशन में हेल्प करता है, ठीक है ना। चलिए ये हो गया हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में। तो अब देखो ये जो हमारा स्टमक है ना, इसको कैसे पता किया था, ये एलेक्सिस एस सेंट मार्टिन्स थे, उनको एक शॉटगन का वुंड था जिसको जो डॉक्टर्स थे वो क्लोज़ नहीं कर पाए थे, तो उन्होंने इस वुंड के जो होल था ना उसी के थ्रू उन्होंने देखा था स्टमक का फंक्शन। तो उन्होंने देखा कि स्टमक जो है उसकी जो वॉल्स है उसको चर्न कर रही हैं फूड को, उसके वॉल्स जो है उसमें मूवमेंट होती है, एंड then जो स्टमक है, स्टमक की इनर लाइनिंग्स है, they secrete mucus, hydrochloric acid and digestive juices, ठीक है। और फिर एक एंड जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन होता है और दूसरा एंड जो एलिमेंट्री जो हमारा इसोफेगस है वहाँ से स्टमक में फूड आता है, ठीक है ना। तो ये हमारा उन उसी से पता चला था। चलिए अब देखो जो हमारा पार्शली डाइजेस्टेड फूड है वो कहाँ पहुँचा, अब वो पहुँचा हमारा lower part of small intestine में, जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे इंटेस्टाइनल जूसेस जो होते हैं अब वो एक्ट करेंगे और फिर वो कंप्लीट कर देते हैं फूड का हमारा डाइजेशन, ठीक है ना। तो अब जो कार्बोहाइड्रेट है वो किसमें ब्रेक होगा, वो सिंपल शुगर्स और ग्लूकोज वगैरह में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। फैट जो है वो फैटी एसिड्स में और ग्लिसरॉल में ब्रेक होता है, प्रोटीन्स जो है वो अमीनो एसिड्स में ब्रेक डाउन हो जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि कार्बोहाइड्रेट किसमें कन्वर्ट होता है, फैट्स किसमें कन्वर्ट होता है और प्रोटीन्स किसमें कन्वर्ट होता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप मार्क कर लीजिए। Carbohydrate into simple sugar such as glucose, fats जो होते हैं वो fatty acids and glycerols, and proteins जो होते हैं वो अमीनो एसिड्स में, ठीक है। तो ये जो अमीनो एसिड है, फैटी एसिड है, ग्लिसरॉल है और ये ग्लूकोज है, ये हो गया इनका सिंपलेस्ट फॉर्म, ठीक है। चलिए ये अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन में ना ये हमारा जो फूड के कंपोनेंट्स हैं उनका डाइजेशन कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। अब देखो स्मॉल इंटेस्टाइन में और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, एब्जॉर्प्शन होता है। जब फूड का डाइजेशन कंप्लीट हो गया तो जो ये ग्लूकोज बना, फैटी एसिड्स बने और ये जो हमारा अमीनो एसिड्स बने, अब क्या होगा, ये हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है। फिर वो हमारी बॉडी में जहाँ यूज़ होना है वहाँ ब्लड के थ्रू पहुँचेगा, ठीक है। तो ये एब्जॉर्प्शन जो होता है वो कहाँ पर होता है, वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है और उसमें क्या हेल्प करते हैं, उसमें ये विलाई हेल्प करते हैं। विलाई क्या होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन के जो वॉल्स होते हैं, इनर वॉल्स, उसमें इस तरह से फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हैं, ठीक है, आउटग्रोथ्स होते हैं, ठीक है। ये हेल्प करते हैं, इन्हीं को हम विलाई बोलते हैं, ठीक है। सिंगुलर इसका विलस हो जाता है। अब देखिए ये अब इस तरह से अगर है ना तो इसके अंदर में ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, विलाई के अंदर ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है। ये फिर क्या, अब ये देखो बेटा, अगर कोई चीज़ ऐसी है और कोई चीज़ इस तरह से हो गई है तो क्या हो रहा है, देखो इतनी दूर में आपका सरफेस एरिया और इतनी दूर में आपका सरफेस एरिया देख रहे हैं। तो ये जो विलाई होते हैं ना वो कुछ नहीं, बस सरफेस एरिया को इंक्रीज़ कर देते हैं एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है ना। तो विलाई क्या करते हैं, they increase the surface area for the absorption of food, ठीक है। ये देखिए, the villi increase the surface area of absorption of food of the digested food, ठीक है। हर एक विलस के अंदर स्मॉल ब्लड वेसल होता है, ठीक है, जो कि उसके which are present close to the surface, ठीक है।
जो विलाई का सरफेस होता है it it absorbs the digested food material और फिर जो एब्जॉर्ब्ड सब्सटेंसेस होते हैं वो ब्लड वेसल में ट्रांसपोर्ट होते हैं और ब्लड वेसल के थ्रू ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं different different organ of the body जहाँ पे उनको यूज़ होना है। ठीक है ना? अब समझ गए, ये होता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का मेन फंक्शन। ठीक है, अब ये जो एब्जॉर्प्शन हो गया, देखिए सबसे पहले आपने क्या किया, इजेशन, इंजेशन किया, ठीक है, क्या किया आपने, एक सेकेंड, सबसे पहले इंजेशन, ठीक है, इंजेशन किया। इंजेशन में क्या था, आपने मुंह में अपने खाना डाला, उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ बेटा, डाइजेशन हुआ। क्या हुआ, वो जो खाना था वो ब्रेक डाउन हुआ इनटू सिंपल सब्सटेंसेस। उसके बाद क्या हो रहा है, ये खाना कहाँ पे डाइजेशन कंप्लीट हुआ है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है, ये माउथ में आपने इंजेशन किया, ठीक है, अब स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेशन हुआ। अब जो ये एब्जॉर्प्शन हुआ, ठीक है, एब्जॉर्प्शन, ठीक है, ये कहाँ पे हुआ, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में हुआ। कैसे हुआ, विलाई के थ्रू हुआ, ठीक है, एब्जॉर्प्शन, ठीक है। एब्जॉर्प्शन के बाद ये जो हमारे फूड के कंपोनेंट्स हैं ना, ये जो अब गए हैं यूज़ होने के लिए, इन्हीं को, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं एसिमिलेशन। क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन, ठीक है, ये हो गया एसिमिलेशन, समझ गए। अब एसिमिलेशन में क्या होगा, एसिमिलेशन में होगा जहाँ जहाँ जो जो हमारा रिक्वायरमेंट है ना बॉडी का, जैसे मान लीजिए आपकी प्रोटीन की ज़रूरत है, अमीनो एसिड्स की ज़रूरत है आपके मसल्स को, ठीक है, तो आपका जो ये विलाई के थ्रू जो ब्लड वेसल ने अमीनो एसिड्स को एब्जॉर्ब किया, तो वो ब्लड वेसल ब्लड के थ्रू उस अमीनो एसिड को आपके उस मसल तक पहुंचाएगी, ठीक है, पहुंचाई तो आपने, आपकी मसल ने उस अमीनो एसिड को ले लिया और फिर वो यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, इसी को बोलते हैं एसिमिलेशन, ठीक है, ये, ये आप समझ गए, ये चार स्टेप्स हुए, ठीक है। चलिए, In the cells, glucose break down into, uh, with the help of oxygen into carbon dioxide and water and energy is released. देख रहे हैं, तो ये होता है ग्लूकोज का, ठीक है। ग्लूकोज क्या होगा, ग्लूकोज अब एसिमिलेट हो रहा है, ठीक है, यूज़ हो रहा है, तो ग्लूकोज को ब्रेक हो गया, उसमें क्या यूज़ होगा, ऑक्सीजन। जो हम रेस्पिरेशन करते हैं, ब्रीद इन करते हैं ना ऑक्सीजन, वही ऑक्सीजन हेल्प कर रहा है ग्लूकोज को ब्रेक करने में। किस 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 में ब्रेक कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी, ठीक है ना, इसमें ब्रेक कर रहा है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हम ब्रीद आउट कर देते हैं, वाटर जो है वो हमारी बॉडी यूज़ करती है और एनर्जी जो है वो भी हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है। इसीलिए तो कहते हैं जो ग्लूकोज़ होता है, ग्लूकॉन डी जब आप पीते हैं तो आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है, इसीलिए मिलती है because वो ऑक्सीजन की हेल्प से ब्रेक डाउन होती है और डायरेक्ट एनर्जी रिलीज़ करती है, ठीक है। ये हो गया हमारा assimilation. The food that remains undigested and unabsorbed enters into large intestine, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कहाँ गया? लार्ज इंटेस्टाइन। अब देखिए लार्ज इंटेस्टाइन बस बोलने को लार्ज है, है छोटा स्मॉल इंटेस्टाइन से। स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ क्या थी बेटा? 7.5 मीटर्स, और लार्ज इंटेस्टाइन की लेंथ क्या है? 1.5 मीटर्स, ठीक है। तो लार्ज इंटेस्टाइन क्या है? वाइडर है लेकिन शॉर्टर है देन स्मॉल इंटेस्टाइन से, ठीक है। ये इसका क्या फंक्शन है? It absorbs water and some salts from the undigested food material, ठीक है। तो लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर और सॉल्ट्स एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है। जो रिमेनिंग वेस्ट होता है वो रेक्टम में जाता है और फिर वहाँ पे सेमी सॉलिड फीसेस बनता है, ठीक है। और जो फीकल मैटर है वो हमारा एनस के थ्रू इंजेस्ट हो जाता है, इजेस्ट, ठीक है, समझ गए। तो हमारे जो पांच स्टेप्स हैं ना, क्या क्या है? Ingestion, digestion, absorption, assimilation and fifth is egestion, ठीक है, समझ गए। ये पांच स्टेप्स होते हैं हमारे डाइजेशन में, ठीक है ना। चलिए, जो हमारा mode of intake of food है उसके अंदर, ठीक है ना, ये होते हैं पांच स्टेप्स, ये आपको याद रखना है, ठीक। चलिए, ये हो गया हमारा ह्यूमंस का, ठीक है, ह्यूमंस का कंप्लीट। अब देखते हैं हम जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स होते हैं बच्चे, तो जैसे बफेलोज हैं, काउज हैं, गोट है, तो इनमें किस तरह से डाइजेशन होता है, ठीक है। ये इनको आपने देखा है हमेशा ये च्यू करते रहते हैं, खाना खा भी लिया तब भी च्यू किए जा रहे, करे जा रहे, करे जा रहे, है ना। ऐसा क्यों होता है, ये हमेशा च्यू क्यों करते रहते हैं, इसके बारे में अभी मैं आपको बताती हूँ। ये जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स होते हैं ना, वो जल्दी जल्दी खाते हैं। They quickly swallow the grass and store it in the part of stomach called rumen, ठीक है। र्यूमन नाम का इनकी बॉडी में एक पार्ट होता है, वहाँ पे ये जैसे घास इन्होंने मुंह में लिया और तुरंत सॉलो कर लेते हैं, ठीक है।
वो जाके रूमन में स्टोर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जब ये खाना खा चुके हैं ना, तो उसके बाद जो ये इनका रूमन में जो इनका पार्शली डाइजेस्टेड फूड होता है उसको बोलते हैं कर्ड, ठीक है। सॉलो करने के बाद जो इनका कर्ड होता है, ठीक है, ये देखिए, ये इन्होंने घास खाया, ये गया आपका यहाँ पे रूमन में स्टोर हो गया, ठीक है, रूमन में स्टोर हुआ। अब रूमन में स्टोर है तो वो पार्शली डाइजेस्टेड है, ठीक है। अब देखो जो इनका मुंह में जो सलाइवा होगा वो थोड़ा डाइजेस्ट करेगा ना, ठीक है। फिर ईसोफेगस देन स्टमक में गया तो कुछ डाइजेशन होगा, फिर ये इनका रूमन में गया तो रूमन में ये पार्शली डाइजेस्टेड है जिसको कर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्ड, ठीक है। ये क्या होता है, ये जब ये बैठे हैं ना आराम से काउज बफेलोज, तो इनके कर्ड जो होते हैं वो रूमन से वापस इनके माउथ में आते हैं थोड़े थोड़े इन स्मॉल लम्प्स। इसी, इसी को वो च्यू करते रहते हैं। इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं बेटा? र्यूमिनेशन, ठीक है, क्या बोलते हैं? र्यूमिनेशन। और जो ये इस तरह के एनिमल्स होते हैं उनको बोलते हैं र्यूमिनेंट्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, र्यूमिनेशन, र्यूमिनेंस, कर्ड और र्यूमन, ठीक है। अब देखो ये जो ग्रास होता है इसके अंदर क्या होता है, ये सेलुलोज होता है इसके अंदर, ठीक है। सेलुलोज एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है जिसको जो है डाइजेस्ट करने का एबिलिटी सिर्फ रूमिनेंट्स में ही होता है। इंसान अगर ग्रास खाएंगे तो they will not be able to digest it, ठीक है। वो उनके अंदर सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के एंजाइम्स होते ही नहीं हैं, ठीक है। ये बैक्टीरियाज प्रेजेंट होते हैं इन रूमिनेंट्स के अंदर, इनके जो रूमन है उसमें, जो कि सेलुलोज को डाइजेस्ट करते हैं। हमारे अंदर वो बैक्टीरियाज प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है। ये देखिए लिखा हुआ है, the grass is rich in cellulose, a type of carbohydrate in ruminants like cattle, deer etcetera. Bacteria present in rumen help in digestion of cellulose, ठीक है। Many animals including humans can not digest cellulose, ठीक है। कुछ एनिमल्स जैसे हॉर्सेज हैं, रैबिट्स हैं, इनके पास भी लार्ज सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं सीकम, ठीक है, between oesophagus and small intestine, ठीक है। जो सेलुलोज होता है इनकी, इनके फूड में, ठीक है, वो सीकम के ही बैक्टीरियाज के एक्शन से डाइजेस्ट होता है, ठीक है। ये बैक्टीरियाज हमारे अंदर प्रेजेंट नहीं होते, इसीलिए हम सेलुलोज डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए ये हो गया हमारा रूमिनेंट्स के बारे में। अब हम पढ़ते हैं अमीबा के अंदर कैसे डाइजेशन होता है, ठीक है। अमीबा क्या है बेटा? अमीबा एक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है। क्या है? सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म। ये देख रहे हो, एक सेल है ये पूरा, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये जो है ना इस तरह से सूडोपोडिया बनाते हैं। इसकी बॉडी ना बहुत इरेगुलर शेप्ड की होती है, ठीक है, कोई भी ऐसे, कोई भी ऐसा शेप होता है, ठीक है, इरेगुलर शेप है इसका, ठीक है। इसके सेल मेम्ब्रेन होगा, एक राउंडेड डेंस सा न्यूक्लियस होगा, ये देखिए न्यूक्लियस है, ठीक है, और इसमें खूब सारे ऐसे बबल लाइक फूड वैक्यूल्स हैं, समझ लीजिए ये वैक्यूल्स बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, वैक्यूल्स, ठीक है, फूड वैक्यूल्स भी होते हैं इसके साइटोप्लाज्म में, ठीक है। अब ये जब मूव भी होता है ना तो इसकी इसका जो शेप है वो चेंज होता रहता है। अब ये क्या करेगा, जब ये मूव होता है तो फिर ये इस तरह से ना, ये देखिए इस तरह से एक फिंगर लाइक सा प्रोजेक्शन बनाता है, ठीक है। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सूडोपोडिया। ये देखिए सूडोपोडिया लिखा हुआ है, इसको फॉल्स फुट भी बोलते हैं, फॉल्स फुट। ये मूवमेंट में भी हेल्प करता है और खाना भी प्रे को इसके इंजेस्ट करने में भी हेल्प करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, amoeba constantly changes its shape and position. It pushes out one or more finger-like projection called pseudopodia or false feet for movement and capture of food, ठीक है ना। अब देखिए ये अमीबा जो होता है वो क्या है बेटा, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। ये फूड को सेंस करता है और फिर अपना सूडोपोडिया बना के उसको खाने को अंदर लेता है, ठीक है। फिर ये सूडोपोडिया को इस तरह से, इस तरह से ऐसे ऐसे बंद करता रहता है, ठीक है। ये देख रहे हैं। अब नेक्स्ट में यहाँ फूड पार्टिकल है, ये फूड पार्टिकल है, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या हुआ, ये इसने अंदर ही ले लिया, ठीक है। ये देखिए अंदर चला गया इसके। अब ये अंदर जब चला this food, it pushes out pseudopodia around the food particle and engulfs it. Engulf मतलब अंदर ले लेना। The food becomes trapped in food vacuole. Digestive juices are secreted into food vacuole. They act on the food and break it down into simpler substances. Gradually digested food is absorbed. ये absorbed substances are used for growth, maintenance and multiplication. जो अनडाइजेस्टेड रेसिड्यू होता है फूड का, it is expelled out by the vacuole, ठीक है। तो देखिए जो बेसिक प्रोसेस है डाइजेशन का और एनर्जी रिलीज करने का, वो सब एनिमल्स में सेम है। क्या है, खाना अंदर जाएगा, उसके ऊपर डाइजेस्टिव जूसेस वर्क करेंगे और फिर उसको ब्रेक डाउन करेंगे इनटू सिंपल फॉर्म एंड फिर वो बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाएगा और फिर जो लेफ्ट आउट है, अनडाइजेस्टेड है, वो हमारी बॉडी से इजेस्ट आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब के अंदर सेम है, कुछ कुछ में थोड़ा थोड़ा मोड ऑफ टेकिंग फूड, ठीक है, उनका जो हमारा जैसे बहुत कॉम्प्लेक्स सा है, काफ़ी सारे एसोसिएटेड ग्लैंड्स हैं, ठीक है। उसके बाद अमीबा में सिंपलेस्ट फॉर्म है, ठीक है, रूमिनेंट्स में थोड़ा सा अलग है, तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा वेरी करता है, लेकिन जो बेसिक प्रोसेस है डाइजेशन का वो सब में एक जैसा ही है, ठीक है, तो ये हो गया हमारा TRITION IN ANIMALS complete, और ये हमारे कीवर्ड्स हैं जो कि मैंने आपको सारे समझा दिए हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा चैप्टर फिनिश। और अगर आपको ये चैप्टर समझ में आया है, ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, थैंक यू।